आज हम क्या बनाने वाले हैं आज आम लोग बना रहे हैं चिकन बिर्यानी एक पैन लीजिए पैन ये एक खड़ाई ये खड़ाई लीजिए और उसमें पानी आज करनें ये मसाला तयार किया हुआ है जिंजर गरलिक और चिल्नी पेस्ट ये पानी में गरम होने के बाद अड़ करने का है और इसमें टेल डालके इसमें जो लवंगा है और ये क्या है बेलीफ बेलीफ और जीरा डालने का है और वो जो पता है और ओनियन डाला है ओनियन फ्रै करने के लिए चोड़ना है और मैं बुल गई जब तक गोल्डन फ्राइ नहीं होता है तब तक इसको स्ट्यूर करते रहने का है कर्डमम भी आड़कर अनुए अब ही देखों यह तयार होगा है राश के लिए उसमें हम लोग पानी डाला है और जिंजर गर्लिक पेस्बी और यह राइस है यह राइस हम लोग दोके रख दिया था और एक छिकन भी यह ए जब पानी गरम होएगा बॉइल होएगा तब आम लोग इसमें रइस डालेगा अब म Пर नमक डाल रहे हैं इसमें तोड़ा से जितना आपका तेस्ट इसना आप नमक डाल सकता है अब देखने इदर इवी उन्यम भी फ्रै हो रहा है और इसमें भी अमिल छोग नमक डाल दि जब तक ये गोल्डन फ्राई होएगा अम अभी ये पानी भी देखेंगे राइस ने ये पानी बॉइल होने के लिए रखा है जब तक ये पानी बॉइल होएगा अम लोग इसको भी तोड़ा देखेंगे इसको स्टियूर करने का है अभी पानी बॉइल हो गया देखो आप देख सकता है अभी अम लोग रैस डालेंगे बास मत ये रैस डालने का है जब पानी बॉइल होगा उस टाइम आप ये बासमती राइस डालने का अब इधर ओनियन भी फ्राई हो गया अब हम इसमें जो मसाला बाकी का है टोमेटो डालने का है टोमेटो डालने के बाद हम लोग इसको तोड़ा सा स्टिर करेंगे अब ही चावल उबाल रहा है इसको पूरा नहीं पकाने का है चावल को इसको एक 80 परसंट तक पकाने का है अब ही ये तोड़ा पक रहा है और भी तोड़ा बाकी है अभी देखिए इधर भी सम्मसाला रेडी हो गया अभी यम क्या डालने वाला इसमें चिल्ली पोडर ओकी अभी चिल्ली पोडर डाल डिया फिर स्चिर करेंगे इसको शायद इतर अभी रैस बोईल हो गया है देखते है आप उपर अभी रैस बोईल हो गया कंप्लेट अभी हम लोग उसको ड्रेइन करेंगे वो पानी निकालने का है और सिर्फ रैस हम लोग को लेने का है अभी चावल देखिए आप कैसे बोईल पूरा नहीं बोईल हो आए 80 परसं तक बोईल हो गया है अब इसको इसमें डाल देंगे पानी पूरा निकाल देने का है अब लोग अब देखिए रैस केसा दिक्राओ और इदर मासाला भी रेडी हो गया अब इसमें हम लोग जिंजर गार्लिक और चिली का पेस डाल देंगे डाल के हम इसको स्टीर करने का है अच्छा से इसको स्टीर करना है तब ही मसाला आपको अच्छा टेस्ट मिलेगा और वो उसका जो अरोमा है अमारा फेस में मूँ में आ रहा है मसाला का बहुत अच्छा टेस्ट है अच्छा कुश्बूई और चिकन भी है अभी हम इसमें चिकन डालेंगे वन केजी चिकन डाला है हम लोग इसको अम एक दो तीन मिनित तक पकाते है मसाला तब उसमें पकड़ने का है चिकन में अभी इसमें हम कर्ड डालने का है कर्ड और लेमन और यह एक मसाला है बॉंबे बिर्यानी का यह भी डालने का है अभी चिकन बॉयल हो रहा है अच्छा कुश्बू है माशाल आच्छा कुश्बूई और यह रैस भी पानी सब ड्रेन होके रड़ी है और यह सब मसाला अभी डालने के लिए चिकन में अभी तर्मरिक डाला है यह सब मसाला है इसमें कॉरियंडर है गरम मसाला है और जीरा है पेपर है तर्मरिक है क्यूमिन पोडर है अभी इसको स्टीर करने का फिर से और यह रेच्चिली भी है पेले भी हम लोग डाला तो आपने देखा तना और फिर हम डाल दिया यह जितना आपको स्पैसी चाहिए उस हिसाब से आप डाल सकता है अच्छा कुश्बू है क्या कुश्बू है कुश्बू में अमरा मूं में पानी आया अभी डाला कर्ड एकड डालेंगे तो अच्छा वो ग्रेवी आएगा और चिकन भी तोड़ा टेंडर होएगा जबर दस्थ कुश्बू है अरे अम निम्बू डालना आभी निम्बू डालने से भी अच्छा चिकन टेंडर होता है पेपर पोडर डाल दिया भी इसमें ज्यादा पानी नहीं डालने का अभी चिकन जो हम लोग डाला था ना वही पानी चोड़तेगा यह बिर्यानी मसाला है अभी हम बिर्यानी मसाला डालेंगें लास्ट में हम लोग जब सब रेडी होएगा तब इसमें रैस डालने का उपर इसके लिए पानी हम लोग कम रखने का है जो मसाला बनाएगा ना उसमें पानी बिल्कुल कम रखने का है और उसका उपर हम रैस डालेंगे रैस सब डालने के बाद फ्लेम जो है उसको हम स्लो करने का है उसका उपर कोरियंडर का लिस डालेंगे और पुदीना भी डाल दें यह सलाट बना रहा है यह लोग सलाट के लिए करड लिया कैरेट लिया और ओनियन और कोरियंडर लीब्स यह सब तोड़ा नमक भी डालने का और चिली भी डालने का है यह सब डालके स्टिर करने का है यह तोड़ा सा पेपर पोडर है फिर सब मिक्स करेंगे नमक के देखे इसा होएगा अच्छा वाला सलाट बनेगा यह बिर्यानी के लिए यह हम लोगोंने बहुत स्लो फ्लेम में रखाता लेवन मिनिट्स के लिए अभी देखें कम्प्लीट दम बिर्यानी हो गया दम में रखाता अभी रेडी टू सर्वे अम कम्प्लीट रेडी होने के बाद दस मिनिट तक फिर से दम में रखाता फ्लेम ओफ करके अभी सर्विंग करते हैं अभी आई हैं अमारे साथ काना कानी के लिए देखें किसे चिकन बन गया अच्चा सा दम हो गया है अभी बहुत अच्चा कुश्बु है देखते ही मूँ में पानी आ गया मेरा आप भी ट्राइ करिए ऐसा वला बिर्यानी बहुत अच्चा बनेगा इस ए बिर्यानी इसमें हम लोग कोई कलर गिलर कुछ एड़ नहीं किया है नैच्चुरल कलर है देखिए और ये सलाट देखिए आप आप भी ज़रूर ट्राइ करिए ये बिर्यानी अगर आपको अच्चा लगा तो प्लीज लाइक शेयर करिए सब्सक्राइब भी करिए